So, Hello Friends! Welcome back to another new video and दोस्तों जैसिक आपको पता है कि Xiaomi मार्केट में काफी कम स्माटफून यहाँ पर लाँच करता है लेकिन जो भी स्माटफ़न लाँच करता है काफी important स्माटफ़न लाँच करता है SM20 को जो popular series Redmi Note 14 series काफी जल्दी इंडियन मार्केट में लाँच होने वाल है वेसे देखा जाए तो जो स्मार्टफोन ने अल्रेडी यहाँ पे चैनल में लाउंच हो चुका है तीन स्मार्टफोन लाउंच हो चुके है Note 14, Note 14 Pro and Note 14 Pro Plus उसमें से Note 14 Pro Plus काफ़ी तगड़ा डिवाईस से काफ़ी फ्लंक्रिव लेवल की फीचर्स इस डेस में देखने को मिलते तो चलिए दसो आज के सुड़े में हम बात करने वाले इसी Redmi Note 14 Pro Plus 5G स्मार्टफोन के बारे में बात करेंगे क्या प्राइस पॉंट पे इंडिया में लॉंच हैने वाला है एड इंडिया के लिए कौन को से तगड़ स्पैसिफिकेशन और फीचर्स इस डेस में रहने वाल है तो चलिए सबसे पहले बात करेंगे स्मार्टफोन की design and build quality को लेकर बात करेंगे तो इसका जो back panel है glass back panel देखने को मिलेगा front and back में आपको 3D curvature design देखने को मिलता है side की जो frame है वो आगेन आपको यहाँ पे plastic की देखने को मिलती है तो आपके बेजर्स और नीचे की जो चीन है काफ़ी small and पतले टाप के देखने को मिलते है सेंटर पंचोल डिस पर देखने को मिलता है और बेसली प्रो प्लस डिवाइस से तो आपको यहाँ पे cover डिस पर देखने को मिलता है सो design and build quality को लेकर आपको कोई भी यहाँ पे दिक्यत और शिकायत देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि इस डिवाइस में आपको IP66, 68 and 69 का यहाँ पे rating मिलता है सो waterproof body completely आपको यहाँ पे जो protection है इस डिवाइस में देखने को मिलता है चले दो सब बात करेंगे इस डिवाइस के डिस्प्ले के बारे में बात करेंगे जो कि काफी तगड़ एंड फ्लैक्शिक डिस्प्ले में देखने को मिलता है क्योंकि दो सो 6.67 इंचेस का full HD प्रेस जो की 1.5K resolution का एक AMOLED डिस्प्ले मिलता है इस बर आपको 3000 निट्स का पिक ब्राइटर में मिलता है 120Hz रेफ्रेश रेट के साथ मिलता है इसके आल आपको 12 बीट के डिस्प्ले एंचेजर 10 प्रस का सपोर मिलता है डॉल भी विजन का भी सपोर मिलता है इसके लादों सब बात करेंगे Corning Gorilla Glass Victus 2 का भी यह पर प्रोटेक्शन मिलता है इसके बार में बात करेंगे तो काफ़ी तेग्ड स्पैसिफिकेशन आपको डिस्प्ले में देखने को मिलते है इसके डिस्प्ले में काफ़ी ब्राइटर कॉंटेंट वाच कर सकते है आपके लिए इस फोन के डिस्प्ले काफ़ी बेटर चोईस रहने वाला है क्योंकि सारे एक सब जो स्पैसिफिकेशन से फीचर से फ्लेंट की फीचर आपको इसके डिस्प्ले में देखने को मिल जोके है चले दोस्तों बात करेंगे नोट 14 प्रो प्लेस के कैमरा के बार में जो की गेम चेंजिंग कैमरा रहने वाल है वेसे देखा जाए तो प्रिवेस जनरेशन में आपको 200 मेगा पिक्सल का कैमरा मिलता था बट इस बार इस बार आपको क्वालिटी एंड या जो उप्टिमाजेशन से उसके उपर ध्यान दिया है केम की दासो इस डेस में 50 मेगा पिक्सल का एक OIS ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है जिसमें 50 मेगा पिक्सल का OIS का सेंसर है Omnivision Hunter 800 का सेंसर मिलता है सेकंडरी लेंस है जो की 50 मेगा पिक्सल का एक टेले फोटो लेंस मिलता है जो कि सामसंग जेन वन सेंसर मिलता है तेलिव फोटो लेंस फर्स तेम एवर आपको नोड सेरीज में देखने को मिलेगा थर्सेंसर के बारे में बात करेंगे जूकि एक मेगा पिक्सल का अल्टरा वर्ड एंगल भी देखने को मिलता है वो भी बीर काफी गेम चिंजन्जिंग क्यामरा इस डिर्स में देखने को मिलता है, बाकि जो स्पैसिफिकेशन की फीचर से 4K एटर 30 पस में शूट कर सकते हैं, ES, Electronic Stabilization का भी सपोर मिलता है, बाकि ओररल जो फीचर से वो भी आपको कैमरा में देखने को मिलेंगे, इस सेलफी शूटर के बारे में बात करेंगे, जो कि आपको 20 मेगर पिक्सल का फ्रंट क्यामरा मिलता है, जो कि अगर यहाँ पर सूनी का ही सेंसर मिलता है, सो कैमरा डिपार्मेंट के बारे में बात करेंगे, तो इस बार आपको कैमरा में काफ़ी बेटर इंप्रोमाजेशन, Note 14 Pro Plus DS में देखने को मिल जो का है, इसके बात करेंगे, इस DS के Power and Performance के बारे में बात करेंगे, जो कि इस DS में Snapdragon 7S Gen 3 का प्रोसेसर मिलता है, जो कि 4 nm आर्किटेक्चर पर बैस्ट है, और काफ़ी लेटेस ने यहाँ पर प्रोसेसर यहाँ पर आफ़र किया गा है, इसके N2D Benchmark score के बारे में बात करेंगे, तो नेर अबाउट 7.5 लाग के आसपास इसके score देखने को मिलते हैं, गेमिंग के बारे में बात करेंगे तो स्मूथ में आपको Extreme मतलब की Constantly 60FS में यहाँ पर गेंप्ले कर सकते हैं, गेमि में कोई भी देखने को नहीं मिलेगी, अंडर 30,000 के क्याटेगरी में गेमिंग परफॉर्मस है, वो भी काफ़ी फ्लैक्शिप एंड तग्री टैप की यहाँ पर परफॉर्मस इस डिस में आपको ओफर किया है, एंड इसके बार दोसों बैटर कैपसिटी एंड फास्ट चार्जिंग के बार में बात करेंगे, जो कि यह काफ़ी गेम चेंजिंगे, क्योंकी दोसों नोट 14 प्रो प्लेस डिस में यहाँ पे 6200 एमेज का पाउर्फूल बैटरी बैकर मिलता है, काफ़ी हुज यहाँ यहाँ पे नुमबर ने, 6002 एमेज का बैटरी बैकर मिलता है, ने, यहाँ आपको यहाँ पे फास्ट चार्जिंग का पी बैस्ट मिलता है, के बारे में बात करेंगे इस डेस में आपको HyperOS का अपडेट जो के Android 14 के साथ आउट डेबॉक्स मिलता है इस डेस में आपको 3 Android के मेजर अपडेट भी देखने को मिलेंगे साथी सथ आपको सेकुरिटी पैचेस जो की 4 साल तक Android जो सब्सद्रेंस की अपडेट से डेखने को मिलेंगे का तुम बैटर देखने को मिलेगा इसके और आपको आंगा और यह जो रिमेंफिर्टर का भी सप्पोर्ट मिलता है जो की डाली एट मोस के साथ आपको सबूड आता है वो इसमें देखने को नहीं मिलेगा बाकि वाइपस ब्लूकर जो इंपसे का इंपोर्टन फीचर है एन अपस का भी सपूर्ट मिलता है 12 फाइब के साथ लॉंच हो चुका है तो को इंडिया में आपको definitely 8GB 128GB का वेरंट है वो आपको यहाँ पर definitely देखने को मिलेगा और इसके बाद RAM and storage टाप के बारे में बात करेंगे जो कि यहाँ पर जो best वेरंट है उसमें LPDDR4X and UFS storage 2.2 का support मिलेगा बड़ जो higher वेरंट है 12GB and 16GB जिसमें LPDDR5 and UFS storage 3.1 का भी support definitely this में देखने को मिलते हैं so काफी big gap है चोईसे एंड कलर वेरंट के बारे में बात करेंगे तो तीन कलर वेरंट के साथ available हो चुका है green black white तीन कलर वेरंट के साथ available हो चुका है आपको जो भी pricing के बारे में बात करेंगे वेशा चाना में जो डिवाइसाज और वेगे प्रैसिंग पॉँट्ब्ट पर लॉञ्च हो चुका है जो केकर बैज मॉड़ का प्रैजें लेकिन द्यान में रखे चाना में एंड इंक्लूडिंग बैंक ऑफ़र के साथ यह जो फोन सिर्फ आपको 30,000 के आसपास देखने को मिलेगा अंडर 30,000 के प्राइस पॉइंट पे जो डिवाइस है काफी किलर एंड गेम चेंजिंग स्मार्टफोन रहने वाला है अगर आप यह फोन पर्चेस करना है तो काफी जल्ड फिलिपकाट या फिर एमजोन के सेल में यह जो फोन अवेलिबल होने वाला है वैसे मोस्ट प्रोबाबली जो स्मार्टफोन ने डिसमबर के एंड में मतलबी लास्ट इविक में 100 परसंद या पर लॉंच हो सकता है आपको यह स्मार्टफोन कैसा लगा नीचे कमेंट बोक्स में जरूर बता सकते हैं वीडियो पसंद आचोगा होगा तो लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ एंड फिर मिलेंगे कुछ एसा इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए थैंक यू बबाई टेक केर